आज हम सिर्फ 1 कप पालक से बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी बनाएंगे जो हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसे बनाओगे तो इसे बड़ों से लेकर बच्चों तक सभी को ये बहुत पसंद आता है।
और फ्रेंड्स, इसे हम बिल्कुल अलग तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, देर नहीं करते हैं और रेसिपी शुरू करते हैं। तो स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Desi Kitchen में और मैं हूँ ममता। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 कप गेहूं का आटा लिया है। तो ये रेसिपी हम गेहूं के आटे से बनाएंगे। उसके बाद यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक ऐड कर दिया। आधा चम्मच अजवाइन को मैंने हाथ पे रखकर क्रश कर कर ऐड किया है, जिससे इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाए। उसके बाद क्या करेंगे, 1 चम्मच मैंने यहाँ पे कुकिंग ऑयल ऐड कर दिया है और सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से आटे में हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, इसे हमें डो लगाना है। तो डो हमें, अ, थोड़ा टाइट डो हमें लगा के रेडी करना है, हमें इसमें ढीला डो बिल्कुल भी नहीं लगाना है। तो आप देख सकते हो मैं थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें ऐड करती जाऊंगी और इसे एक टाइट डो लगा के रेडी करूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने डो लगा लिया है और अब हम इसे 10 मिनट्स के लिए रेस्ट पे रखेंगे ताकि जो हमारा आटा है बहुत अच्छे से सेट हो जाए। तो ये इस तरह से हमें इसे मसल लेंगे और इसे हम 10 मिनट्स के लिए रेस्ट पे रख देते हैं। जब तक हमारा आटा रेस्ट पे रखता है फ्रेंड, दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने 1 कप पालक को लिया है। तो ये एक बड़ा सा मैंने बाउल लिया है। पहले पहले आप पालक को मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, मैंने पालक को बारीक कट करके एक अच्छे से वॉश कर कर एक छन्ने में मैंने डाल दिया है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। तो मैंने उसे आधा घंटा पहले ही इसे छन्ने में डाल कर रख दिया था। तो एक बड़े से बाउल में मैं क्या करूँगी, उसे ले लूँगी और एक आलू को मैंने यहाँ पे ग्रेट कर कर उसे भी पानी में रख दिया था ताकि वो काले ना पड़े। अब मैं इसे यूज़ करूँगी। तो इसे हमें बहुत अच्छे से निचोड़ कर यूज़ करना है। उसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें नमक डाल दूंगी। तो नमक हमें इसमें ज़्यादा ऐड नहीं करना है फ्रेंड्स, थोड़ा ही नमक इसमें ऐड करेंगे और इसे बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हो मैं इसे हाथ की हेल्प से अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स हम इसे 5 मिनट्स के लिए रेस्ट पे रखेंगे। जब तक हमारा पालक रेस्ट पे रहता है तब तक हम दूसरी तरह। तो फ्रेंड्स, ये नाश्ते को हम स्टीम करेंगे। तो स्टीम करने के लिए एक कढ़ाई ली है मैंने, जिसमें पानी रख दिया है और एक स्टैंड रख दिया है जिसमें हम स्टीम करेंगे। 5 से लेकर 6 मिनट्स हो गए हैं और ये देखिए मैं इसे जब निचोड़ रही हूँ तो इसका एक्स्ट्रा पानी निकल रहा है। तो फ्रेंड्स, बस हमें इसे पानी इसको, अ, अच्छे से स्क्वीज़ कर देना है और ये देखिए इस तरह से हमें सभी पानी इसके निकाल लेना है ताकि जब हम नाश्ता बनाएं तो बहुत अच्छे से ईजिली हमारा नाश्ता बन के रेडी हो। और फ्रेंड, इस पानी का यूज़ आप किसी भी सब्जी वगैरह में आप कर सकते हो या फिर जो हमने आटा लगाया अभी, तो आप ये तैयारी पहले कर लो और आटा इसी पानी से आप लगा लो। इस मिक्सचर में मैं क्या करूँगी, 2 चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे बेसन ऐड किया है। तो फ्रेंड्स, बेसन का इसमें टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है, आप इसमें बेसन ज़रूर ऐड करें। बेसन ऐड करने से टेस्ट तो अच्छा आता ही है, थोड़ा सा इसमें बाइंडिंग भी आ जाती है। आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है और आधा चम्मच से कम थोड़ा सा मैंने यहाँ पे हींग और आ, 1 चम्मच के करीब मैंने गरम मसाला और भुरा, भुना हुआ जीरा का पाउडर था फ्रेंड्स, आधा चम्मच वो भी मैंने ऐड कर दिया है।
और सभी को हम इसमें मिक्स कर लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, नमक हम इसमें बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे क्योंकि जो हमने पहले ही नमक इसमें ऐड कर दिया था जब हमें इसे पानी निकालना था। तो ये देखिए बस इसके बाद हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए बिल्कुल ये डो जैसा बन जाएगा। तो हमें बिल्कुल ऐसा ही बनाना है। तो ये देखिए इस तरह से बना लिया मैंने। अब हम इसे क्या करेंगे, साइड में रख लेते हैं। आटे को हम अपने चेक कर लेते हैं। तो आटा भी हमारा बिल्कुल बहुत अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसे एक से दो बार मसल लेंगे और उसके बाद हम तीन बॉल्स बना लेंगे। तो यहाँ पे आप यहाँ पे चार भी बना सकते हो, लेकिन मैं थ्री बॉल्स ही बना रही हूँ। उसके बाद क्या करेंगे, एक बॉल्स को लेकर फ्रेंड्स थोड़ा सा ड्राई आटा के साथ एक बड़ी सी रोटी मैं बना लूँगी। बिल्कुल पतली रोटी हमें बनाना है, हमें रोटी बिल्कुल मोटी नहीं रखनी है। फ्रेंड्स इस तरह से करके मैं इसे एक बड़ी सी रोटी बना लूँगी। तो रोटी हमें उतने साइज़ का बनाना है फ्रेंड्स कि जितने साइज़ का अगर आप जिस बर्तन में आप स्टीम करोगे उसमें आ जाना चाहिए। तो मैं अभी आपको बाद में दिखाऊंगी। ये देखिए बिल्कुल पतली सी रोटी मेरी बनके रेडी हो गई है। दूसरा भी मैं इसी तरह से करके बना लूँगी। तो ये देखिए हमें मैंने दूसरा रोटी भी बना के रेडी कर लिया। और ये देखिए फ्रेंड्स मैं आपको नाप के इसी बर्तन में स्टीम करूँगी तो इतने साइज़ के मेरे रोटी मैंने बनाया है। तो तीसरी रोटी भी मैंने बना ली है और तीसरी रोटी के ऊपर फ्रेंड्स जो मिक्सचर था उसे मैं अच्छे से फैला दूंगी। तो फ्रेंड्स आप इस मिक्सचर को अच्छे से फैलाएं और फ्रेंड्स ये आप इसकी जो क्वांटिटी है मिक्सचर की आप ज़्यादा कम कर सकते हो। उसके बाद थोड़ा सा मैंने चिली फ्लेक्स डालना उस समय भूल गई थी, तो मैं यहाँ पे ऐड कर देती हूँ थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, जिससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर एक दूसरी रोटी मैं रख दूंगी। और फ्रेंड्स अगर आप चाहो तो इसके ऊपर दूसरी स्टफिंग रख सकते हो, लेकिन मैं सेम स्टफिंग थोड़ी सी बच गई थी तो मैं वो रख दूंगी। और थोड़ा सा मैं यहाँ पे पनीर की भी स्टफिंग करूँगी। तो ये देखिए मैंने इसमें अच्छे से फैला दिया है थोड़ा सा जो मेरा स्टफिंग बच गया था। उसके बाद यहाँ पे मैं ढेर सारा पनीर ऐड कर दूंगी जो बच्चों को बहुत पसंद आता है। और फ्रेंड्स इस रेसिपी में आप पनीर ज़रूर ऐड करना, पनीर से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है क्योंकि बिल्कुल पालक पालक पनीर के जैसा ही इसका टेस्ट आता है। तो इस तरह से मैं इसमें ऐड कर दूंगी। और थोड़ा सा जो भी आपको मसाले पसंद हो, स्पाइसेस, आप इसके ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हो। थोड़ा सा मैंने चिली फ्लेक्स ऐड कर दिया है। और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा मैंने नमक, क्योंकि पनीर में मैं नमक नहीं था तो मैं थोड़ा सा बस स्प्रिंकल करूँगी। थोड़ा सा हुआ भुना हुआ जीरा मैंने ऐड किया है। और उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा गरम मसाला भी मैं इसके ऊपर ऐड कर दूंगी। और उसके बाद तीसरी रोटी को मैं इसके ऊपर रख कर अच्छे से प्रेस कर दूंगी। तो फ्रेंड्स आप इसकी स्टफिंग, जो पालक की स्टफिंग मैंने बनाई है, अगर आप जितना ज़्यादा चटपटा बना के रेडी करोगे ये नाश्ता आपका बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बन के रेडी होगा। तो इस तरह से करके मैंने बना लिए और इसे चारों ओर अच्छे से मैं सील पैक कर दूंगी। तो इस तरह से करके मैंने इसे पैक कर दिया और अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो जिस बर्तन में मैंने आपको दिखाया है उसमें हम अच्छे से पहले ग्रीस कर लेंगे। ये देखिए मैं एक केक टिन ली हूँ, उसे क्या करूँगी ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। उसके बाद फ्रेंड्स मैं ये जो मैंने नाश्ता बना इसके अंदर मैं रख कर इसे फाइव टू सिक्स मिनट के लिए मैं इसे स्टीम कर लूँगी।
और फाइव टू सिक्स मिनट्स बाद ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो ये नाश्ता है बहुत अच्छे से ये स्टीम हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देते हैं। तो ठंडा होने के बाद हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए आप देख सकते हो कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है देखने में और फ्रेंड्स खाने में भी बहुत अमेजिंग लगता है। ये रेसिपी मैं हमेशा बनाती हूँ घर में और इसके बाद मैं इसे कट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स आप चाहो तो इसे इस तरह से खा सकते हो, ये बहुत अच्छे से तो स्टीम हो ही गया है, इसमें अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं। आप इसे मन चाहे चटनी के साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा इसे और भी क्रंची और भी इसे टेस्टी बनाऊंगी, तो इसलिए मैं थोड़ा इसे फ्राई करूँगी। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये कितना ज़्यादा अंदर से इसकी जो फीलिंग है कितना ज़्यादा दिख रही है। तो फीलिंग आप अच्छे से डालना फ्रेंड्स, खूब अच्छा सा फीलिंग अगर रहेगा तो खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर मसालों में अगर आपको कोई भी मसाले पसंद हो तो आप इसमें ऐड कर सकते हो। और ये देखिए मैं ये बच्चों के लिए बना रही हूँ फ्रेंड्स, तो बच्चे बहुत पसंद से इस तरह की चीज़ें खाते हैं और ये बहुत अलग तरह का नाश्ता है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी, मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और लाइक का बटन प्रेस ज़रूर करें। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने सभी कट करके रेडी कर लिए हैं। अब हम मैं क्या करूँगी, इसे मैं फ्राई करूँगी। तो फ्राई करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्या किया, एक चम्मच करीब कॉर्न फ्लोर लिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ पे मैदे का यूज़ किया और थोड़ा सा मैं यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दूँगी और इसे एक पतला सा घोल बना के रेडी करेंगे। तो फ्रेंड्स आप इसके जगह पे गेहूं के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद एक पतला सा घोल बना लेंगे और इसके बाद इसमें हम डीप कर लेंगे ताकि जो हमने स्टफिंग करी है वो बाहर ना निकले, जब हम उसे फ्राई करें तो बाहर ना निकले। और उसके बाद फ्रेंड्स मैं एक एक को इसमें डालकर इसे मैं अच्छे से कोट कर लूँगी और इसके बाद इसे हम सेलो फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। अगर आप इसे फ्राई नहीं करते हो तो ये बहुत ही हेल्दी है और खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बिल्कुल अलग तरह का टेस्ट और स्वाद आता है। आप स्टफिंग की क्वांटिटी आप थोड़ा इसमें ज़्यादा रखना और अगर आप इसमें थोड़ा चीज़ वगैरह खाते हो तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। और उसके बाद इसे अलट पलट कर फ्रेंड्स क्रिस्प होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे और अब इसे निकाल लेते हैं और इसे आप अपने मन चाहे चटनी के साथ आप इसे सर्व करें। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है देखने में और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हो, सुबह शाम आपको जब भी मन हो फ्रेंड्स। अगर आप तैयारी करके रखते हो फ्रेंड्स तो इसे बनाने में सिर्फ टेन मिनट्स से भी कम का टाइम लगता है और ये बन के रेडी हो जाता है। बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि आपने ये रेसिपी कैसी लगी। और आप देख सकते हो फ्रेंड्स इस तरह से करके मैं एक एक को फिर डीप करते जाऊंगी और इसे दूसरा बैचेस भी मैं इसमें फ्राई कर लूँगी।
फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत कम तेल में बन के रेडी हो जाता है और बेसिक सामान से बनता है। आप इसके जगह पे जो मैंने पालक ऐड किया, आप सब्जियां भी ऐड कर सकते हो। और आप देख सकते हो इस तरह से मैंने सभी बना के रेडी कर लिए। अब इसे मैं सर्व कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है देखने में। तो फ्रेंड्स, ये देखने में जितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में भी माइंड ब्लोइंग, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी रेसिपी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करना। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो, मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और फ्रेंड्स को भी शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स। तो ये देख सकते हो फ्रेंड्स, जिससे मैंने फ्राई किया ना, तो ये ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी हो गया। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ, आप देख सकते हो इसके अंदर का टेक्सचर। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care friends.